विद्यार्थियों, आज हम देखेंगे Hermitian operator और उसके गुण। तो Hermitian operator अगर कोई हमने लिया है तो वो इस प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करेगा। क्या प्रॉपर्टी है? कि हमने एओपी को दो स्वैच्छिक फलन है साई वन और साई टू तो पहले एओपी को हमने साई वन पर लगाया और उसका कॉन्जुगेट लिया, फिर साई टू डीटा किया, यानी कि हमने इसका फिर क्या किया, आय पहले इसको साई वन पर ऑपरेट करके इसका कॉन्जुगेट लेके साई टू के साथ गुणा करके आयतन समाकलन किया। फिर हमने क्या किया है, साई वन स्टार करके ऑपरेटर को साई टू पे लगा के उसका आयतन समाकलन किया है। यानी A O P psi one star psi two d tau का मान अगर psi one star A O P psi two d tau के बराबर हो तो ये ऑपरेटर इस स्थिति में क्या कहलाएगा, Hermitian operator कहलाएगा। और संलग्न संकारक के लिए भी हम देख चुके हैं कि अगर एओपी का कोई संलग्न एडजॉइंट ऑपरेटर हमने एओपी डैगर लिया है तो AOP dagger psi one star psi two d tau का मान psi one star AOP psi two d tau के बराबर होगा। तो ऐसी स्थिति में हम ये कह सकते हैं कि Hermitian संकारक स्वसंलग्न संकारक होता है, सेल्फ एडजॉइंट ऑपरेटर होता है। यानी कि अगर कोई एओपी संकारक है तो उसका एडजॉइंट ऑपरेटर क्या होगा, एओपी डैगर होगा। तो ये दोनों क्या होंगे, आपस में Hermitian operator होंगे। तो अब यहाँ पर हम ये पाते हैं कि Hermitian संकारकों का योग भी क्या होता है, Hermitian संकारक होता है। यद्यपि अगर आपके पास एओपी Hermitian संकारक नहीं हो, Hermitian operator नहीं हो, तब भी संकारक और उसके एडजॉइंट का जो योगफल है वो क्या बन जाता है और उसका जो कॉन्जुगेट है वो भी क्या बन जाता है, Hermitian operator बन जाता है। और अगर हमने दो स्वैच्छिक ऑपरेटरों एओपी और बीओपी का गुणनफल लिया है तो इनके गुणनफल से बना जो संकारक है सीओपी वो भी Hermitian संकारक होगा। कब होगा? जबकि ये दोनों ऑपरेटर किसका पालन करेंगे, गुणनफल में क्रम विनिमय का भी पालन करेंगे। यानी AOP BOP is equal to BOP AOP है, तब ये जो इन दोनों का गुणनफल है वो क्या होगा, Hermitian operator होगा, अन्यथा नहीं होगा। और जनरली हमने देखा है अगर Hermitian operator नहीं होता है तो गुणनफल में क्रम विनिमय का ऑपरेटरों में नियम लागू नहीं होता है। अब Hermitian संकारक के हम गुण देखते हैं और Hermitian संकारक के गुण में पहला गुण क्या है कि Hermitian संकारक के आइगन वैल्यूज रियल होती हैं। और यदि और कब होंगी रियल, ये जबकि इसके फलनों को संकारक के एक ही आइगन फलन से प्रतिस्थापित किया जाए, यानी फलन इसके हम दो, दो नहीं लेंगे, क्या लेंगे, एक ही लेंगे। तो जैसे कि हम इसको अब यहाँ प्रूफ करने जा रहे हैं कि एओपी मान लिया हमारे पास Hermitian operator है और साई वन और साई टू इसके दो आइगन फलन है और ए इसका आइगन मान है, यानी कि आपके पास एओपी जब ऑपरेटर साई वन पे लगता है तो भी आइगन वैल्यू ए ही मिलती है और जब एओपी साई टू पे कार्यकारी करता होता है तो भी हमें आइगन मान ए ही प्राप्त होता है। अब हम Hermitian प्रॉपर्टी लगाएं तो उसके अनुसार AOP psi one star psi two d tau का मान psi one star AOP psi two d tau के बराबर होना चाहिए। लेकिन हमने ये देखा है कि हमें प्रूव करना है कि ये आइगन मान वास्तविक होंगे, लेकिन कब होंगे? जब एक ही आइगन फलन से हम इसके फलनों को प्रतिस्थापित करें। तो हम क्या कर रहे हैं कि साई वन और साई टू को एक ही फलन साई से हम यहाँ प्रतिस्थापित करते हैं तो हमें क्या मिल जाता है कि A O P psi star psi d tau is equal to psi star A O P psi d tau. अब आइगन वैल्यू इक्वेशन मुझे अच्छे से मालूम है कि A O P psi is equal to A psi, यानी अगर ऑपरेटर किसी फलन पे काम करता है तो हमें वही फलन मिल जाएगा और साथ में जो मान मिलेगा वो क्या होगा, आइगन मान होगा। तो अब हम आइगन वैल्यू इक्वेशन से ए ओ पी साई स्टार ये इसके लेफ्ट हैंड साइड का मान हम निकाल लेते हैं इक्वेशन की। Hermitian operator की जो प्रॉपर्टी है उसमें हम लेफ्ट हैंड साइड का जब मान निकालते हैं तो ए ओ पी साई का मान हो जाएगा ए साई और इसका स्टार है इसलिए यहाँ भी स्टार हमने लगा दिया साई डी टॉ। इसको खोल रहे हैं तो A star psi star psi d tau बन जाएगा। ए स्टार चूंकि आइगन मान का कॉन्जुगेट है तो ये भी एक वैल्यू ही होगी, इसलिए इसको हमने इंटीग्रल से बाहर ले लिया है, तो बन जाता है A star psi star psi d tau. तो ये लेफ्ट हैंड साइड हमने सॉल्व की। अब हम राइट हैंड साइड को देखते हैं तो राइट हैंड साइड में ए ओ पी साई का मान हो जाएगा ए साई। अब चूंकि ए पुनः कांस्टेंट है तो बाहर आ गया तो बन जाता है साई स्टार साई डी टॉ। अब Hermitian की प्रॉपर्टी के अनुसार ये दोनों क्या होने चाहिए, इसका इंटीग्रल निकालें या इसका इंटीग्रल निकालें तो Hermitian प्रॉपर्टी से ये दोनों बराबर होने चाहिए। तो हमने इन दोनों इंटीग्रेशंस को बराबर किया तो हम देखते हैं कि साई स्टार साई डी टॉ दोनों तरफ है इसलिए कट जाएगा, बचेगा क्या कि A star is equal to A. तो ए स्टार मुझे कब मिला था, जब मैंने ऑपरेटर को साई स्टार पे लगाया है, और ए कब मिला है, जब मैंने इसको इसके स्वयं खुद ऑपरेटर पे लगाया, उसके कॉन्जुगेट पे नहीं लगाया है। तो इसका मतलब जो Hermitian संकारक की जो हमें आइगन वैल्यूज मिली वो क्या हो गई, रियल हो गई। क्यों? क्योंकि कॉन्जुगेट का मान ए के खुद के बराबर है, इसलिए जब कॉन्जुगेट और वैल्यू दोनों बराबर हैं, जब कॉन्जुगेट का जो मान है वो अपने खुद की वैल्यू के बराबर हो जाता है तो ये दोनों वैल्यूज क्या हो जाएंगी, इसका मतलब रियल हो जाएंगी। तो ये हमने प्रूव किया। और दूसरी प्रॉपर्टी है आपके पास कि दो भिन्न भिन्न आइगन मानों के संगत Hermitian संकारक के दोनों आइगन फलन कैसे होते हैं, ऑर्थोगोनल होते हैं, लंबकोणीय होते हैं। तो दो भिन्न भिन्न आइगन मानों के संगत फलन मतलब हमने दो आइगन फलन लिए हैं साई वन और साई टू, और इसके संगत दो आइगन मान हैं ए वन और ए टू, और जो इसके संगत ऑपरेटर हम ले रहे हैं वो मान रहे हैं हम ए ओ पी ऑपरेटर है, वो कैसा है, Hermitian operator है। तो आइगन मान की इक्वेशन से अगर मैं देखूं तो ए ओ पी साई वन का मान ए वन साई वन होगा, ए ओ पी साई टू का मान ए टू साई टू होगा, और Hermitian संकारक की प्रॉपर्टी से ए वन साई वन।
A O P psi one star psi two d tau is equal to psi one star A O P psi two d tau होगा। अब यहाँ पे मैं मान रख देती हूँ आइगन मान इक्वेशन से तो ये पहला पहली ए ओ पी साई वन मुझे क्या देगा? ए वन साई वन, इसका स्टार कर दिया साई टू डी टॉ और राइट हैंड साइड में ये psi one star as it is रखा है ए ओ पी साई टू की बजाय ए टू साई टू हो गया है। ये दोनों बराबर चल रहे हैं तो अंदर हमारे पास चूँकि ए वन स्टार और ए टू दोनों क्या हैं, आइगन वैल्यूज़ हैं, मान हैं तो इसलिए इंटीग्रेशन से हमने बाहर ले लिए। तो बाहर अंदर इंटीग्रल क्या बचे? Psi one star psi two d tau और दूसरी तरफ़ बचा psi one star psi two d tau. अब चूँकि हमने ये देखा है कि आपके पास Hermitian के आइगन वैल्यूज़ वास्तविक होती हैं तो इसलिए A one star A two के बराबर हो जाएगा और बरा सॉरी ए वन स्टार का मान की जगह हम ए वन रखेंगे और ए टू की जगह हम ए टू ही रखें, यानी स्टार को हमने जो आ, ये कॉन्जुगेट मान था उसको हमने ए वन से ही प्रतिस्थापित कर दिया है, क्योंकि ये मान वास्तविक होते हैं तो ए वन स्टार का मान ए वन से रिप्लेस कर दिया है। राइट हैंड साइड हमारे पास एज इट इज़ है। अब इसको हम लेफ़्ट हैंड साइड पे लाते हैं ए टू वाली टर्म को, तो ये बन जाएगा A one minus A two integration psi one star psi two d tau is equal to zero. अब चूँकि A one is equal to A two नहीं हो सकता, क्योंकि ये दोनों भिन्न आइगन फलनों के संगत आइगन मान हैं, एक ही फलन के संगत भी नहीं है, ये दो भिन्न आइगन फलनों के संगत आइगन मान है, इसलिए A one is equal to A two नहीं होगा जब, तो स्वाभाविक है इस इक्वेशन को सेटिस्फाई होने के लिए ज़रूरी है कि psi one star psi d tau का मान ज़ीरो हो। और ये किसकी कंडीशन हो जाती है कि साई वन और साई टू इस स्थिति में इसका मतलब क्या है, लंबकोणी है, ऑर्थोगोनल है। तो ये है आपके पास किस प्रकार से हम प्रूव करते हैं Hermitian संकारकों की प्रॉपर्टीज़। और अब हम देखते हैं कुछ एग्जाम्पल। तो सबसे पहले हम ये देख रहे हैं कि मान लो हमें प्रूव करना है कि जो मोमेंटम के संगत ऑपरेटर है वो कैसा ऑपरेटर है, Hermitian operator है। तो मोमेंटम के संगत ऑपरेटर हम ये एक्स डायमेंशन के आधार पर ले रहे हैं। तो संगत ऑपरेटर क्या होता है quantum mechanics में, iota h cross del del x होता है। तो और अगर मान लिया जाए इसके संगत दो फलन साई वन और साई टू हैं जो नॉर्मलाइज्ड हैं, तो नॉर्मलाइज फंक्शनों के लिए हमारे पास कंडीशन है कि उनका ओवरऑल स्पेस में जो इंटीग्रेशन है उसका मान क्या होता है वन, यानी psi one star psi two d d x, जहाँ एक्स की वैल्यू कहाँ से कहाँ वेरी करेगी, माइनस इनफाइनाइट से प्लस फाइव इनफाइनाइट, इसका मान क्या होगा, वन होगा, अगर ये दोनों फलन कैसे हैं, नॉर्मलाइज्ड हैं। अब हम क्या करते हैं, नॉर्मलाइजेशन कंडीशन मुझे मालूम है, तो मैं अब इस कंडीशन में क्या करती हूँ कि आई माइनस आइटा एच क्रॉस से गुणा करके इसका डिफरेंशियल कर देती हूँ डेल डेल एक्स के साथ। तो डेल डेल एक्स के साथ जब मैं इसका डिफरेंशियल करती हूँ तो मुझे क्या मिलेगा कि पहले तो हम फर्स्ट फंक्शन का डिफरेंशियल करेंगे, second function as it is होगा। दूसरी बार हम फर्स्ट फंक्शन को एज इट इज़ रखे, दूसरे फंक्शन का डिफरेंशियल करेंगे और फिर उसका इंटीग्रेशन करेंगे, तो ये इक्वेशन मुझे मिल जाएगी। अब हम इन दोनों इंटीग्रेशंस को क्या कर देते हैं, अलग अलग कर देते हैं। तो पहला इंटीग्रेशन मुझे क्या मिलता है, माइनस इन्फिनिटी से plus infinity minus iota h cross del del x of psi one star psi two d x, और प्लस दूसरी टर्म मुझे क्या मिलती है, psi one star minus iota h cross del psi two del x d x is equal to zero.
अब हम इस वाले इंटीग्रेशन को, जो साई वन स्टार वाला इंटीग्रेशन है, उसको हमने यहाँ लेफ़्ट हैंड साइड में रखा है और जो हमने minus iota H cross del psi one star del x किया है, उसको हम राइट हैंड साइड में ले आए हैं। तो लेफ़्ट हैंड साइड वाले जो टर्म है, उसको मैं राइट हैंड साइड में लाई हूँ और ये जो टर्म है वो हमने एज इट इज़ रखी है सेकेंड टर्म। अब यहाँ से अब मैं देखती हूँ कि ये वाली जो टर्म है, ये किसका, किसके ऑपरेटर के संगत है? मोमेंटम ऑपरेटर के संगत है। और दूसरी वाली जो है वो यहाँ अगर हम ये देखें तो ये जो बन जाएगा, ये पी एक्स का स्टार बन जाएगा इस स्थिति में। तो यहाँ पर इसका मतलब ये ये जो प्रॉपर्टी है कि साई वन स्टार जो ऑपरेटर आया A O P psi d x is equal to तो ओवरऑल मुझे जो यहाँ ऑपरेटर जो मिल रहा है वो किस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है? Hermitian operator की प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई कर रहा है। कैसे कर रहा है? क्योंकि मुझे ये मिल रहा है कि माइनस इनफाइनाइट से plus infinite psi one star P x ये ऑपरेटर है psi d x is equal to minus infinity से plus infinity P x star psi two d x, ये मुझे यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो इस तरह से ये जो प्रॉपर्टी है किसको सेटिस्फाई कर रही है? Hermitian के ऑपरेटिव ऑपरेटर की प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई कर रहा है। इसलिए ये जो ऑपरेटर है ये पी एक्स आई वन हो जाएगा यहाँ पे। तो ये दोनों मिलके अब किसकी प्रॉपर्टीज को सेटिस्फाई करें। अगर मैं इसको और अगर आपको इंटीग्रेशन फॉर्म में दिखाऊं तो और क्लियर हो जाएगा आपको कि माइनस इन्फिनिटी से plus infinity psi one star P x psi two d x is equal to ये टर्म एज इट इज़. तो आपको साफ दिख रहा है कि ये किसकी प्रॉपर्टी है, Hermitian की प्रॉपर्टी है जो कि ये सेटिस्फाई कर रहा है। तो इस तरह से हम Hermitian को प्रॉपर्टी के लिए हम एग्जाम्पल्स भी कर सकते हैं। और पिछली बार हमने देखा था कि आपके पास आइगन फलनों के लिए हमने देखा था कि आइगन अगर कोई मान, आइगन फलन के संगत हमने इक्वेशन लिखी थी कि ए ओ पी साई का मान अगर ए साई के बराबर है, यानी अगर ऑपरेटर किसी फंक्शन पे इस तरह से कार्यकारी हो रहा है कि फलन एज इट इज़ मुझे मिल रहा है, तो साथ में जो कांस्टेंट मिलता है वो कहलाता है आइगन मान, ऑपरेटर आइगन आइगन ऑपरेटर कहलाता है, और जो फलन है वो आइगन फलन कहलाता है। तो यहाँ पर हम आइगन फलनों की भी प्रॉपर्टी देख लेते हैं। तो आइगन फलन की ऑपरेट प्रॉपर्टी क्या है कि दो आइगन फलनों की लंबकोणीयता को हम प्रूव करना चाह रहे हैं कि ऑर्थोगोनलिटी ऑफ आइगन फंक्शंस कि और दोनों फंक्शन हमारे पास ऑर्थोगोनल होंगे साई वन और साई टू कब होंगे। अब उसको हम देखते हैं कि अगर मान लो दो अवस्थाओं के आइगन फलन कौन से हैं, साई वन और साई टू हैं, आइगन मान ए वन और ए टू है, और अगर ये फलन लंबकोणीय हैं तब ए वन अगर ए टू के बराबर नहीं है तब psi two star psi one d tau integration minus infinity से प्लस इन्फिनिटी का मान शून्य होना चाहिए।
और अगर ये दोनों बराबर हैं तब इस इंटीग्रेशन का मान क्या हो जाना चाहिए? वन हो जाना चाहिए। तो समाहित रूप में जब हम इसको लिखते हैं तो हम लिखते हैं psi star j psi i d tau should be equal to delta i j. यहाँ पर ये क्रोनिकर डेल्टा फ़ंक्शन है और ये क्रोनिकर डेल्टा में हम जानते हैं I is equal to j होने पर ये मान वन देता है और जब I is equal to j नहीं है तो ये ज़ीरो देता है। तो स्पष्ट है कि आपके पास ये वन और वन होगा तो ही a one is equal to a two यानी दोनों में वन हो जाएगा तो ये मान वन आएगा, अन्यथा ये मान क्या होगा? ज़ीरो होगा। दो फलन अलग अलग होंगे तो ये मान ज़ीरो होगा, अगर सेम होंगे तो मान वन होगा। तो हम हैमिल्टनियन संकारक को जब परिभाषित करते हैं तो श्रोडिंजर समीकरण से हम जानते हैं कि minus h cross square upon two m del two del x square plus v x, ये है Hamiltonian operator. इसको किस पर लगाया गया है? किसी फलन पे लगाया गया है तो क्या मिलता है? ई साई मिलता है। तो साई वन के लिए मैं इस इक्वेशन को लिख सकती हूँ और क्या लिखूँगी कि minus h cross square upon two m del two del x square psi one x plus v x psi one x plus E one is equal to E one psi one x. इसी तरह साई टू ऑपरेटर के लिए जब मैं लगाऊँगी श्रोडिंजर समीकरण तो क्या लिखूँगी कि minus h cross square upon two m del two del x square of psi two star plus v psi two star plus E two psi two star. अब यहाँ पर हम क्या करते हैं कि जो हमारे पास पहले वाली इक्वेशन थी उसको साई टू एक्स से गुणा कर दिया, इस दूसरी इक्वेशन को साई वन से गुणा कर दिया और आपस में घटा दिया और समाकलन कर दिया माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी के बीच, तो मुझे क्या मिलता है? Minus h cross square upon two m common आ जाएगा। तो पहला समीकरण से मुझे मिल जाएगा psi two star x d two psi one x d x square और दूसरे समीकरण से मुझे चूंकि ये तो मैं बाहर ले चुकी हूँ और घटा रही हूँ इसलिए मिलेगा minus psi one x d two d x square psi two x d x, integration कर दिया है। अब ये चूंकि टर्म दोनों में कॉमन हो जाएगी इसलिए कट जाएगी घटाने पर, और जो last term equal to term है वो उस पहले वाली में मिलेगी मुझे E one psi two star x psi one x d x और दूसरे में मिलेगी माइन घटा रहे हैं इसलिए minus E two psi two star x psi one x, तो E one minus E two common हो गया, ये बाहर ले लिया हमने। क्यों? क्योंकि ये टर्म कॉमन है दोनों में। कौन सी टर्म? कि माइनस इन्फिनिटी से plus infinity psi two psi one d x, ये टर्म हो गई कॉमन, तो बच गया E one minus E two. अब यहाँ पर हमारे पास इसको हम देखें तो इसको मैं किसके डिफरेंशियल के रूप में दिखा सकती हूँ इस पूरी टर्म को कि d by d x of psi two star d psi one d x minus psi one d psi two d x, क्योंकि अगर आप देखें इसको आप करते हैं तो पहली बार psi two as it is रखते हैं तो ये वाली टर्म मिल जाएगी, सेकंड टर्म पे ऑपरेट करते हैं तो, और दूसरी टर्म मिलती है d psi two star d x d psi one d x, तो यहाँ पर भी जब आप इसको डिफरेंशियल करेंगे तो डी साई वन माइनस की टर्म आ जाएगी d psi one d x d psi two star d x, तो ये कट जाती है, तो ये दोनों टर्म्स यहाँ पर मेरे पास बच जाती हैं।
Is equal to second term as it is ही हमने रखी है, जो राइट हैंड साइड पे है कि E one minus E two minus infinity से plus infinity psi two star psi one d x. अब यहाँ पर चूंकि हम इसका इंटीग्रेशन कर रहे हैं डिफरेंशियल का, तो ये इंटीग्रेशन हट जाएगा, ये दोनों आपस में इन्वर्स फंक्शन एक दूसरे को निरस्त कर देंगे, तो मेरे पास सिर्फ क्या बचेगा कि minus h cross square upon two m psi two star d psi one d x minus psi one d psi two star d x, limit कहाँ से कहाँ तक, माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक। और राइट हैंड साइड पे मेरे पास क्या है, E one minus E two integration psi two star psi one d x. अब हमें अच्छे से पता है कि तरंग फलन की प्रॉपर्टीज में जब हम x tending to plus minus infinity होता है तो फलन और उसका डिफरेंशियल जीरो हो जाता है, तो ये टर्म पूरी शून्य हो जाएगी। तो हमारे पास क्या बन जाएगा कि E one minus E two integration minus infinity से plus infinity psi two star psi one d x is equal to zero. अगर ये टर्म जीरो है तो ये जीरो, ये टर्म अगर जीरो हो जाए तो E one is equal to E two होगा, तो इसका मतलब उस स्थिति में ये जीरो नहीं है। तो यानी कि जब psi one psi two psi one d x zero नहीं है तब हम ये कह सकते हैं कि E one is equal to E two है। और जब E one is equal to E two नहीं है तो इसके सेटिस्फेक्शन के लिए इक्वेशन की ज़रूरी है कि ये वाला इंटीग्रेशन जीरो हो जाए। तो ये प्रॉपर्टी हम देख रहे हैं जो ये सिद्ध कर रहा है कि आपके पास आइगन फलन कैसे हैं, लंबकोणीय, क्योंकि यहाँ आइगन फलन मुझे क्या मिले हैं, एनर्जी आइगन आइगन फलन है। तो इसका मतलब आइगन फलन क्या होते हैं, लंबकोणी होते हैं। आर्थोगोनलिटी ऑफ आइगन फंक्शंस को हमने प्रूव किया है, किसको लेते हुए, श्रोडिंगर इक्वेशन और हैमिल्टोनियन ऑपरेटर को लेते हुए हमने प्रूव किया है। तो इसी के साथ ही हम ये प्रॉपर्टीज़ को यहीं समाप्त करते हैं। धन्यवाद।